नवस्कार माईनान के खास वीकली शो कंपनी नमा में मैं संदीब ग्रोवर आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ इस शो में हम आपको कॉर्पेट और स्टार्ट अप जगत से जुड़ी कारोबारी हफते की बड़ी खबरों के साथ साथ विवादों से जुड़ी खबरों के बारे में भी पूरी जान करी देते हैं हमारी खास सेग्मेंट on the radar के जरीए तो बिना देरी किये कॉर्पेट से जुड़ी बड़ी खबरों के साथ शुरू करते हैं आज का एपिसोड और बढ़ते हैं पहली खबर की तरफ लो कॉस्ट एरलाइन कंपनी स्पाइजेट का शेर इस अपते चार खबरों के चलते फोकस में रहा सुबार 11 दिसंबर को खबर आई कि दो बड़े निविश्कों की और से कंपनी में 1000 से 1200 करोड रुपे का निवेश किये जाने की संभावना है खबर ये भी थी कि दुबई में सीज किये विमान को रिलीस करने के लिए दुबई इंटरनाशनल फिनेंशल सेंटर ने मंजूरी भी दे दी है साथी इस कंपनी ने स्टॉक एक्षिंजों को एनसी पर लिस्टिंग की योजना के बारे में भी जानकारी दी है 11 दिसंबर को स्पाइजेट के शेर ने 63 रुपे 69 पैसे की 52 अफ़ते की नई उचाई को चुआ और कारोबार की समापती 10 फीज़ी से जादा के उचाल के साथ 60 रुपे 57 पैसे के सतर पर हुई 12 दिसंबर को खबर आए कि स्पाइजेट के बोर्ड ने 2250 करोड रुपे जुटाने को मंजूरी दे दी है 1600 करोड रुपे एकुटी शेर जारी कर और 600 करोड रुपे की रकम वारंट जारी कर जुटाई जाएगी जिसका एशू प्राइस 50 रुपे पती शेर तैय किया गया है साथ ही दूसी तिमाही में कमपनी का घाटा 835 करोड रुपे से घटकर 428 करोड रुपे रहा बोड बैठक के फैसले के बाद स्पाईजेट का शेर 8.7 फीजदी गिरकर 55 रुपे 30 पैसे की स्थर पर फिसल गया था पर क्लोजिंग इंकरीब सबा 4 फीजदी की कमजोरी के साथ 58 रुपे 4 पैसे की स्थर पर हुई दूसी कबर हाल में शेर बाजार में लिस्ट हुई सरकारी कमपनी इरेडा ने रीटेल डिविजन लाउंच करने की खोशना की है जिसके तहए ये कमपनी पी-म कुसुम योजना, रूफटॉप, सोलर और अन्य बिजनस टू कंजुमर यानी बी-टू-सी सेक्टर्स के ग्राकों को लोन देने पर फोकस करेगी कुसुम प्रोग्राम के तहए इस कमपनी ने 58 करोड रुपे का पहला लोन दे भी दिया है तीसी कबर, जी हमार एरपोर्ट के शेर में बीते शुकुवार यानी 8 डिसंबर को हुई ब्लॉग डिल में GQG Partners और Goldman Sachs ने Goldman Sachs GQG Partners International Opportunities Fund के जरिए 69 रुपे 9 पैसे के औसद भाव पर 1671 करोड रुपे में इस कमपनी के 28 करोड 29 लाग शेर खईदे हैं Goldman Sachs GQG Partners International Opportunities Fund की और से इस कमपनी की 4.7 फीजदी से दारी खईदी गई है साथ ही नमूरा इंडिया ने भी इस ब्लॉग डिल के जरिए कमपनी के सवा 6 करोड शेर खईदे हैं इसके लावा खबर ये भी थी कि एक जनवरी से गोवा एरपोर्ट पर ये कमपनी यूजर डेवल्प्मेंट फीज यानि यूडिएफ लेंडिंग चार्जिस पार्किंग चार्जिस में बढ़ात्री करने जारी है सुमबार 11 दिसमबर को कारुबार के अंत में जीमार एरपोर्ट का शेर करीब पौने 6 फीजदी की मदबूती के साथ 72 रुपे 80 पैसे के सार पर बंद हुआ और दिन के दुरान शेर ने मैई 2009 के बाद पहली बार 74 रुपे 40 पैसे की उचाई को चुछ हुआ था चौथी कबर अधानी ग्रूप इस अफते कई ख़बरों के चलते फोकस में रहा 11 दिसमबर को खबर आई कि अधानी ग्रूप की अगले एक दशक में 7 लाख करूड रुपे का निवेश करने की योचना है इस निवेश के जरीए समू की इंफरसक्चर सेक्टर में अपनी लीडर्शिप को मजबूत करने की मंचा है प्रूप के चेर्मेन गौतम अधानी ने एक ट्वीट के जरीए इस निवेश की घोशना की दूसी कबर ये थी कि अधानी पावर ने 6 हफते के अंदर दिवाले कंपनी लैंको अमरकंटक पावर के लिए दूसी बार अपनी बोली बढ़ाई है अदानी पावर ने लेंको अमरकंटर्ग पावर को खईदने के लिए बोली को 3650 करोड उपे से बढ़ा कर 4100 करोड उपे कर दिया है गौर तलब है कि 95 फीजडी लेंडर्स की और से पीएफसी के प्लान को मनजूरी देने के करीब 10 से 11 महीने के बाद ये आफ़र दिये जा रहे है साथी खबर ये भी थी कि अदानी ग्रीन अनरजी की और से 75 करोड डॉलर के बाउंड्स का भुकान समय पर किया जाएगा 11 दिसंबर को अदानी अन्टरपाइस का शेर करीब 1.5 फीजडी चड़कर पर अदानी ग्रीन और अदानी पावर के शेर 1 से 2 फीजडी की गिरावट लेकर बंद हुए 12 दिसंबर को भी दो खबरें आई थी पहली ये कि अदानी ग्रीन अनरजी 2024 के डॉलर बॉंड्स को रीफिनेंस करने के लिए 41 करोड डॉलर की रकम जुटाएगी दूसी ये कि वितवर 2024 की पहली चमाही में अदानी ग्रूप का अबिड़ा यानि कामकाजी मुनाफ़ा 47 फीजडी बढ़कर 43,688 करोड रुपे पर रहा है 12 दिसंबर को अदानी एंटर्प्राइजिस का शेर मामुली पर अदानी ग्रीन का शेर साड़े चार फीजडी की गिरावट के साथ बंद हुआ था 13 दिसंबर को अदानी समू की कंपनी अदानी टोटल गैस की दूसरे दिन भारी भर कमपेटाई हुई दो दिन में इस शेर करीब 15 फीजडी तूट गया शेर में जारी उठापटक से निवेशकों को आगा करने के लिए दोनों एक्स्चेंजों यानि बीएसी और एनसी ने इस शेर को शॉट टम एसम यानि अडिशिनल सविलेंस मेजर फ्रेमवर्क में डाल दिया था बुदवार को ये शेर 10 फीजडी के निचले सरकेट पर एक हजार दो रुपे असी पैसे के सर पर बंद हुआ 14 दिसंबर को खबर आई कि बिहार बिजनस कनेक्ट 2023 में अदानी ग्रूप के डारेक्टर प्रणव अदानी ने बिहार में 8700 क्रूड रुपे के निवेश की घोशना की है बिहार में अब तक हुए 8500 क्रोड रुपे के निवेश को अधानी ग्रूप 10 गुना बढ़ाना चाता है जिससे 10,000 लोगों को रोजगार मिलेगा 14 दिसंबर को अधानी एंटर्पाइजिस का शेर आदा फीज़ी से ज़्यादा की मदबूती के साथ 2893 रुपे के सतर पर बंद हुआ 15 दिसंबर को खबर आए कि वितवर 2024 की पहली चमाही में अधानी ग्रूप की नगदी करीब पौने 14 फीज़ी बढ़कर 45,895 करोड रुपे रही है साथी अधानी पोर्ट्स अपने अधानी एन्नोर कंटेनर टर्मिनल में 49 फीज़ी सेदारी 247 करोड रुपे में बेचने जा रही है 15 दिसंबर को अधानी पोर्ट्स का शेर करीब आदा फीज़ी की मदबूती लेकर बंद हुआ था पांचवी कबर मैक्स हेल्थ केर इंस्टिटूट ने स्टार लेट मेडिकल सेंटर को 940 करोड रुपे में खरीदने की खोशना की है इस अधिगरहन से मैक्स हेल्थ केर को लखनाओ में 550 बेट की शमता वाले सहारा हॉस्पिटल की कमान भी मिल जाएगी यदिगरहन मैक्स हेल्थ केर की एक सब्सिडरी कमपनी क्रॉसले रेमेडिस लिमिटेड या सीरल की और से पूरा किया गया है 11 दिसंबर को जब ये खबर आई तो मैक्स हेल्थ केर का शेर करीब सवा एक फीजदी की मदबूती के साथ 686 रुपे के स्थर पर बंद हुआ था अगली खबर मंगलवार 12 दिसंबर को देश की चौती सबसे बड़ी दवा कमपनी मैनकाइड फार्मा के 3 करोड एक लाक शेरों की ब्लॉग डिल हुई जिसकी वैल्यू 5,550 करोड रुपे आखी गई है एक रिपोर्ट के मताबिक इस ब्लॉग डिल में बेज इन्वेस्मेंट, लिंक इन्वेस्मेंट फण्ड, केर हिल C.I.P.E.F., केर हिल C.G.P.E. और हेमा C.I.P.E.F. नाम की पांच प्राइवेट एक्विटी फण्स की और से हिसा बिक्री की गई है इस ब्लॉग डिल के बाद 12 दिसंबर को मैंकाइन्ट फार्मा का शेह दिन के दुरान 1827 रुपे 50 पैसे के सतर तक फिसल गया था और क्लोजिंग करीब पौने 4 पीज़दी की कमजोरी के साथ 1850 रुपे के सतर पर देखने को मिली साथफ़ी खबर अनबेफसी कमपनी कैप्री ग्लोबल को इंशॉरेंस रेगुलेटर एड़ा से इंशॉरेंस कारोबार शुरू करने के लिए लाइसेंस मिल गया है इस कारोबार में कंपनी हर साल 2 से 3 करोड रुपे का निवेश करेगी और वितवस 2025 में इस कारोबार से करीब 20 करोड रुपे की आये होने का अनुमाल लगाया जा रहा है कैप्री ग्लोबल का शेर मंगलवार 12 दिसंबर को आदा फीज़ दी गिरकर 760 रुपे पर बंद हुआ हलाकि मजबूत शुरुवात के दम पर दिन के दुरान शेर 789 रुपे तक उचल गया था आठवी कबर Consumer Durable या Electronic Goods की Manufacturing से जुड़ी Dixon Technologies की Subsidiary Company Paget Electronics ने Global Tech Leader Lenovo के लिए Laptops और Notebook समित IT Hardware Products की Manufacturing के लिए डील जीत ली है 12 दिसंबर को दिन के दुरान डिक्सन टेक के शेर ने 6,765 रुपे की रिकॉर्ड उचाई को चुगा पर कारोबार की समाप्ती पर शेर करी पौने एक फीज़ दी गिरकर 6,333 रुपे 15 पैसे की स्तर पर बंद हुआ था नौमी खबर 10 देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलाइंस इंडिस्टी ज्यानी आर रियल और डिजनी अपने भारत के मीडिया और एंटर्टीनमेंट कारोबार के मर्जर की तियारी में है एक रिपोर्ट के मताबिक दोनों कंपनियों ने मर्जर की शर्तों से जुड़ी टर्मशीट को तियार कर लिया है डिल पूरी हुई तो मर्जर के बाद एक कंपनी देश का सबसे बड़ा मीडिया और एंटर्टेनमेंट बिजनस होगा जिसमें आर रियल की मेजर्टी हिस्सेदारी होगी माना जा रहा है कि वायकॉम एटिंग की एक सबसेडिरी कंपनी का गठम होगा जो स्टार इंडिया का शेर स्वैप के जरीए एब्सॉप्शन करेगी 12 दिसंबर को आर रियल का शेर करीब डेड़ फीजदी की गिरावट के साथ 2424 रुपे के सरफ पर बंद हुआ था ग्यार भी कबर बंद हुआ था बारवी खबर बाबा कल्यानी ग्रूप की कंपनी भारत फोर्ज ने जानकरी दी है कि कंपनी के ग्लोबल डिपॉजटर रिसिट यानि जीडियार लग्जंबर्ग स्टॉक एक्सेंज से डी लिस्ट होंगे ये डी लिस्टिंग 15 जनवरी जीडियार प्रोग्राम के डी लिस्टिंग होने के बाद भी भारत फोर्ज के शेर भारती शेर बजार यानि बीसी और एनसी में रोज की तरह ट्रेड किये जा सकेंगे 14 दिसंबर को भारत फोर्ज का शेर आदा फीजदी की बढ़त के साथ 1200 रुपे के सतर पर पंथ हुआ था कमेशल वेहिकल्स बनाने वाली कंपनी फोर्स मोटर्स ने 2.68 करोड उपे में टाटा पावर रिन्यूबल एनरजी की सब्चिज़री कंपनी टीपी सूरियल लिमिटेड का 12.21 फीजदी हिस्सा खईद दिया है इस हिस्सा खईद के जरिये फोर्स मोटर्स की इनरजी सेक्टर में एंट्री हो गई है इस खबर के आने के बाद 13 दिसंबर को फोर्स मोटर्स का शेर पौने एक फीजदी गिर कर 3656 रुपे 20 पैसे किस्तर पर बंद हुआ था अगदी खबर बुदवार 13 दिसंबर को निजी छेतर के बैंक एक्सिस बैंक के 3 करोड 34 लाग शेरों या 1.1 फीजदी हिस्से की बड़ी ब्लॉक टील हुई एक रिपोर्ट के मताबिक प्राइवेट इक्यूटी फर्म बेन कैपिटल ने अपनी दो सेहोगी कंपनियों इंटीग्रल इंवेस्मेंट्स साउथ एशिया फूर और बीसी एशिया इंवेस्मेंट्स सेवन के जरिये एक हजार एक सो उननीच उपे सतर पैसे प्रतिशेर के भाव पर चौवालीज दिशनलव आठ करो डॉलर में ये हिस्सेदारी बेची है आंकरे बताते हैं कि बेन कैपिटल को इस शेर बिक्री से तीन हजार साथ सो करोड रुपे से जादा का मुनाफ़ा हुआ है साल 2023 में बेन कैपिटल ने एक्सिस बैंक में दूसरी बार हिस्सा बिक्री की है इससे पहले जून में 968 रुपे के आसद भाव पर शुर्ने दिशनलव 7 फीजदी हिस्सा बेच कर बेन कैपिटल को 2178 करोड रुपे की रकम मिली थी वहीं पिछले साल अक्टूबर में बेन कैपिटल ने करीब सवा फीजदी इसे दारी बेची थी 13 दिसंबर को हुई इस ब्लॉक डील के बाद एक्सिस बैंक का शेर सवा एक फीजदी गिरकर 1116 रुपे 90 पैसे की स्थर पर बंद हुआ था पंदर भी खबर रेवले के लिए केटरिंग और E-Tiketting की सोविदा मोहिया करनाने वाली कंपनी IR CTC नॉन रेलवे केटरिंग कारोबार का विस्तार करेगी ये कंपनी सरकारी और निजी संसानों में केटरिंग सर्विश्त देगी इस विस्तार योजना के तहट कंपनी की 15 नई केटरिंग यूनिट को शुरू करने की योजना है दरसल IRCTC का हॉस्पिटैलिटी और केटरिंग में बड़ा ब्रैंट बनने का लक्ष है 14 दिसंबर को IRCTC का शेर करीब 2 फीजदी बढ़कर 792 रुपे के सर पर बंद हुआ इस सौदे में ग्लोबल प्राइवेट एक्विटी फर्म वाबर पिंकस ने अपनी सहोगी कंपनी हनी रोज इन्वेस्मेंट के जरीए करीब 64,57,000 शेर या 6.4 फीजदी इससेदारी 369 करोड रुपे में बेची है इसके लावा शिकागो की इन्वेस्मेंट फर्म क्रियेशन इन्वेस्मेंट्स फ्यूजन ने इस कंपनी के करीब 38,41,000 शेर या 3.8 फीजदी इससेदारी 213 करोड रुपे में बेची है ये शेर 555 रुपे 60 पैसे के आसद भाव पर बेचे गए हैं जिसकी वैलियू 572 करोड रुपे आखी गई है ब्लॉग डिल के बाद कारोबार के अंत में 14 दिसंबर को फ्यूजन माइक्रो फिनेंस का शेर 6 फीजदी के उचाल के साथ 596 रुपे 80 पैसे के इस तर पर बंद हुआ था अगली खबर महिन्दा एंड महिन्दा गूर्प की NBFC कारोबार से जूड़ी कंपनी M&M Financial के बोर्ड ने कंपनी को इंशॉरेंस कारोबार में उतरने की मनजूरी दे दी है ये कंपनी जनरल, हेल्थ और लाइफ इंशॉरेंस तीनो तरह के कारोबार में उतरेगी पर कंपनी इस कारोबार में कॉर्परेट एजेंट के रूप में काम करेगी इस कारोबार के लिए कंपनी 5-10 करोड उपे का शुरुआती निवेश करेगी जो कि टेकनोलोजी, हाइरिंग और ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन पर खर्चोगा हला कि इस कारोबार में एंट्री के लिए इंशॉरेंस रेगुलेटर इर्डा की मंजूरी के लावा बैंकिंग रेगुलेटर आर बियाई से एनोसी लेना अभी बाकी है पंदर दिसंबर को एमनेम फरनेंशल का शेर शुरुआती बड़त के बाद इनकी उचाई से फिसल कर करीब एक फीजदी की कमजोरी लेकर बंद हुआ था तो कॉर्पेट जगत की खबरों के बाद आब रुक करते हैं कॉर्पेट जगत की ऐसी खबरों का जिनमें कोई ना कोई विवाद जुड़ा हुआ है ऑन्दा रेडार के जरिए और बढ़ते हैं पहली खबर की और 11 दिसंबर को देश की सबसे बड़ी पावर उत्पादग कमपनी एंटीपीसी के लिए एक रहात की खबर आई खबर यह है कि एंकलेट ने कमपनी पर सीसी आई के और से लगाई गई गई 2023 को कमपनी पर 40 लाख रुपे की पेनल्टी लगाई थी जिसे एंटीपीसी ने एंकलेट में चोनौती दी थी 11 दिसंबर को एंटीपीसी का शेर करीब एक पीज़दी की बड़त के साथ 287 रुपे 60 पैसे के सतर पर बंद हुआ था दूसी कबर भारतिय जीवन बिमा निगम यानी LIC को डेपरिटी कमिशनर स्टेट टैक्स वारंगल तेलंगाना की और से 183 करोड उपे से जादा का GST डिमांड नोटिस मिला है हलाकि LIC के मताबिक इस नोटिस से कमपनी के ऑपरेशन्स, फैनेशल्स और दूसरी गतिविदियो पर कोई असर नहीं देखने को मिलेगा पर सोंबा 11 दिसंबर को LIC का शेर करीब एक चुताई फीजदी की मामूली गिरावट के साथ 799 उपे 65 पैसे के सतर पर बंद हुआ था तीसी कबर, देश की दूसरी सबसे बड़ी IT कमपनी Infosys के सामने लीडर्शिप संकट पैदा होने की आशंका जताई जारी है हाली के दिनों में कमपनी से टॉप मैनेजमेंट के कई लोगों ने नौकरी छोड़ दी है अपने पज से इस्तीफा देने वाले अधिकारियों में ताजा नाम कमपनी के CFO निलंजन रॉय का है निलंजन 31 मार्च को कमपनी छोड़ देंगे पिछले एक साल के दुरान Infosys से टॉप मैनेजमेंट के बारा लोगों नी नौकरी छोड़ी है खबर आने के बाद 12 दिसंबर को Infosys का शेयर करीब एक फीज़ दी गिरकर 1476 रुपे के स्तर पर बंद हुआ था चौथे कबर करसंकर्ट में फसी फ्यूचर ग्रूप की कमपनी फ्यूचर एंटरप्राइजिस के लेंडर्स यानि कर्जदाताओं ने बेडिंग प्रक्रिया दुबारा शुरू करने के पक्ष में वोटिंग की है इस कमपनी के लिए फ्रेश बोलिया मंगवाने पर सहमती बनाने के लिए 4 दिसंबर को वोटिंग शुरू हुई थी और मंगलवार 12 दिसंबर को खतम हुई दरसल इस कमपनी पर बैंकों का कुल 13,540 करोड रुपे का बकाया है और इस कमपनी को खईदने के लिए कॉलकाता की कमपनी जिंदल इंडिया ने महज 301 करोड रुपे की ही बोली लगाई थी इसलिए बैतर वैलुशन की मांग के साथ बैंकों ने इस कमपनी के लिए दुबारा बोलिया मंगवाने का फैसला लिया है पांचवी खबर जियो फिनैंशल सर्विसिल लिमिटर्ड यानी जिये फैसल को इस अफ़ते सेक्योरिटी सेपिलेट टोबिनर्ड यानी सैट से बड़ी रहात मिली है दरसल सैट ने मार्केट एगलेटर सेवी की और से कमपनी के खिलाब फैसले को रद कर दिया है सेवी ने जून 2023 में जिये फैसल पर साथ लाक रुपे का जुर्माना लगाया था यह मावला 2017 का है जिसमें जिये फैसल पर निफ्टी आप्शन से जुड़े कुछ सौदों में हेरा फिरी यानी मैनिपलेशन का आरूप था यह सौधे रिलाइंस स्र्टीजिक इन्वेस्मेंस निमिटर यानी जे फैसल और मौगन स्टैनली फ्रांस ऐसे के बीच हुए थे जिसको लेकर रिलाइंस समूने सैट में अरजीदा किल की थी चौदा दिसंबर को जे फैसल का शेर मजबूस शुरुआत के बाद एक जोताई फीज़ी से ज़्यादा की कमजोरी के साथ 238 रुपे 95 पैसे के सर्ट पर बंद हुआ था चटी कबर नगदी की किल्लत से जूर रही देश की तीसी सबसे बड़ी टेलिकॉम कमपटी 33 दिसंबर एक फीज़ी हिस्से के बराबर तबदील कर दिया था और इस तरह सरकार इस कमपटी में सबसे बड़ी शेर धारक बन गी थी 13 दिसंबर को वोड़ोफोन आईडे का शेर करीब आदा फीज़ी चड़कर 13 रुपे 20 पैसे के सार पर बंद हुआ था हलाकि दिन के दुरान शेर ने 13 रुपे 60 पैसे की उचाई को भी चुआ था साथवी खबर गुरुवार 14 दिसंबर को मेटल एंड माइनिंग कमपनी वेदानता की पेरेंट कमपनी वेदानता रिसोर्सिस लिमिटेड यानी वी आर एल को लेकर खबर थी कि कमपनी ने 3.8 रब डॉलर के बॉंड के बुक्तान में फेर बदल की प्रक्रिया को शुरू कर दिया है वी आर एल को जनवी 2024 में करीब एक रब डॉलर के बॉंड का बुक्तान करना है पर इसके बावजूद ग्लोबल रेटिंग एजनसी सन पी ग्लोबल ने वी एरल की रेटिंग को ट्रिपल सी से डाउंग्रेड कर डबल सी कर दिया सन पी ग्लोबल ने इस कंपनी के और से मार्स 2025 तक भुक्तान किये जाने वाले साड़े चार अरब डॉलर के करज को लेकर चिंता चिताई है खबर के बाद 14 संबर को भारत में इस्टेट कंपनी विधानता का शेर दिन के निचले सर से रिकवरी के बाद करीब आदा फीजदी चड़ कर बंद हुआ था आठवी खबर डिल एस्टेट कारोबार से जूडी कंपनी डिल एफ के चीफ फनैंचल आफिसर यानी सीएफो विवेक आनन ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया है वो अपने पद पर फरवरी तक बने रहेंगे कंपनी के मैनेजिंग डिरेक्टर अशोक कुमार त्यागी फैनैंस समेथ सभी कॉर्परेट फंक्शन्स के साथ साथ अब ग्रूप फैनैंस, आईटी और सेकरेटेरियल फंक्शन्स को भी सुपरवाईज यानी उनकी निग्राली करेंगे मंगलवार को डिल्फ का शेर करीब एक फीजदी गिरकर 661 रुपे तीस पैसे के सर पर बंद हुआ था नौमी खबर माकेट रेगलेटर सेभी के लगबग हर फैसले को सैट की और से या तो पल्टा जा रहा है या रद किया जा रहा है जेफसल के लावा इस अफते दूसरा मामला डाक फाइवर केस से जुड़ा है जिसमें सेभी ने एनसी के खिलाफ फैसला सुनाया था सैट ने डाक फाइवर केस में एनसी पर लगए 7 करोड रुपे के जुर्माने को रद कर दिया है साथ ही एनसी की पूर्व एमडी और सीईओ चितरा रामकिष्णा पर पैनल्टी की रकम को 5 करोड रुपे से घटा कर 25 लाक रुपे कर दिया गया है जबकि सुब्रमन्यन पर लगाई 4 करोड रुपे की पैनल्टी पूरी तरह से हटा दी गई है आपको पता दे कि सेभी ने अपरेल 2019 में एनसी को 12 फीजदी सलाना ब्याज के साथ 625 करोड रुपे का मुनाफ़ा लोटाने का आदेश जारी किया था इसके लावा एनसी के पूर्व एमडी वे सीईयो रवी नरायन और चितरा रामकिशना को इस दरान मिली सैलरी का 25 फीजदी हिसा लोटाने के लिए भी कहा गया था तो इसी के साथ कॉर्पेट जगर से जुड़ी इस हफते की तमाम बड़ी खबरें आपको पता चल गई 25 सरब डॉलर की फंडिंग मिली थी दरसल 2022 की तुनला में 2023 में 10 करो डॉलर से ज़्यादा फंडिंग वाले राउंड की संख्या में 69 फीजदी की कमी हुई है और इस साल केवल दो स्टार्ट अप्स ने ही यूनिकॉन का दरजा हासिल किया है जबकि पिछले साल यानी 2022 में 23 क अपनी ओला इलेक्रिक जल्द अपना आइपियो लॉंच कर सकती है इस तरह दो दशक में यानी 20 साल के बाद पहली बार किसी आइपियो आईपियो आएगा इससे पहले 2003 में मारुती सुजूकी ने अपना आइपियो लॉंच किया था यह कंपनी आईपियो के ज़रिये 500 कुरूर रुपे के रखम जुटा सकती है और इस तरह ये देश के टॉप 15 सबसे बड़े आईपियो की सुची में शुमार हो जाएगी को लेकर असमंजस की सेते में हैं चौती कबर फिंटेक कंपनी भारत पे के को फाउंडर अशनीर ग्रूवर ने कंपनी में अपने M.D. के पर पर बहाली की मांग करते हुए N.C.L.T. मेर जीदा किल की है उन्होंने भारत पे के मैनेजमेंट के खिलाफ दमनकारी आचरन और कूपर बंदन का आरोप लगाया है ग्रूवर ने ये गोशना करने क्या भी अरूद किया है कि उनके जाने के बाद से कंपनी के मैनेजमेंट में किये गे बदलाव अवैद यानि गयर कानूनी है यही नहीं उन्होंने N.C.L.T. से Ministry of Corporate Affairs की और से इस कंपनी की जांच और ओर्डिट कराने की भी मांग की है और 1 मार्च 2022 यानि उनके इस्तीवे के बाद जारी सभी शेर या ईसॉप्स को रिवर्ट करने के लिए भी कहा गया है पांच भी खबर फिंटेक कंपनी जस्पे को पेमेंट एग्रिगेटर के कारोबार के लिए रिजर्ब बैंक की सेधानतिक मंजूरी मिल गई है फिलाल कंपनी ई-कॉमर्स कंपनियों के लिए पेमेंट सर्विस परवाइडर का काम करती है लेकिन अब रिजर्ब बैंक की मंजूरी के बाद कंपनी कार्ड यूपी आई और वालेट पेमेंट कारोबार में भी उतर जाएगी फिलाल बैंक के नेमों के मताबिक मौईदा पेमेंट गेटवे कंपनियां पेमेंट एग्रिगेटर के लिए सेधानतिक मंजूरी के बाद कारोबार की शुरुआत कर सकती है तो कॉर्पेट्स और स्टाटप जगत की पूरे हफ़ते की खबरों का सिलसला यहीं खतम करते हैं परस्नल फरैंस और बिज्दस जगत से जुड़ी ऐसी तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए मरी नाइन के सूपर आपको तुरन डाउनलोड कर लेजिए अगले शनिवार की शाम को इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी नई खबरों के साथ तब तक आप देखते रहें मरी नाइन वक्त हो गया आपसे विदा लेने का नमस्कार शुबरात परे झाल्फ झाल्फ झाल्sa